मैं बढहाया था इसको में एक पर और से रिवीजन करा देते हैं आप लोगों को हम ने पढ़ाया था एक्सेर्णल और इंटर्नल और गेंस के बारे में जो आपके बुख्ट का जो फस्ट चेप्टर है बोर है इंटर्नल और गेंस वाई होते हैं आई, नोज, स्किन, टंग, और इंटर्नल ओर्गेंस होते हैं, ब्रेन, हार्ट, नंग्ज, और स्टॉम, इन सब चीज़ों को हमने आपको पढ़ाय था, और आज उसी चप्टर को आगे पढ़ाते हिए, हम आप लोग को कीपिंग बोडी, फीट और फाइब के बारे में एबिस आपने शरीर को फीट और फाइब को रखें, एड्ली पार्ट सफ ओडर्डी परफॉर्ट जान आप पॉक्टर कीप और हर्ट सरीर को हमें साथ, फीट और फाइब को रखना चाहिए, जो आपने सरीर को रखना 먼저 के अपने कर पोड़ी रखना चाहिए, गीinkyए में व् इत हेल्दी फूड एवाइट जंक फूड अमेसा स्वस्त भोजन करें और बाहरी चीजों को वाइट करें जंक फूड को ना खाल होगा आर के लिए बहुती फानीकारक होता है दिन मिले कम से कम आठ ग्लास पानी पीए और इससे ज्यादे भी पी सकते हैं इट वी कीप यू अवे फॉम दिजिस यह आपको वीमारी से बचाता है जितना पानी पीएंगे आपके हेल्थ के लिए उतना ही अच्छा होगा आवर पड़ी नीड रेस्ट फिल, वीफिल, जब आपके बोड़ी को और कम्ती रेस्ट जब आप अपने आपको ठका हुआ मैसर्श करें तब आप रेस्ट ले नहीं तो आप वीमारी पड़ जाएगा अच्छी नीड मले अपने बोड़ी को रेस्ट करने के लिए अरली तो बेड और अरली तो राइज जल्दी सोय रात को और सुबा जल्दी उठें यह आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है अच्छा है मेक अमेन हेल्दी वेल्दी आइन वाइफ यह आपके सरीर को और आपके दिमाग को के लिए बहुत ही वादे मंद होता है सुबा चल्दी उठना एक्सरसाइज रेगुलर ली रोज एक्सरसाइज करें इट कीप आर बड़ी हेल्दी इट अलसो मेक आवर मसल्स एक्सरसाइज करने से आपके बड़ी स्ट्रॉंग होती हैं आपके मसल्स मजबूत होते हैं और आप अपने आपको हल्दी और फिर्ट महसूस करते हैं एक बात डेली और वेर टीन प्लॉट आप रोजवा नहाएज और हमेसाँ साफ कपड़ा पहनियें अपने हाथ को पूर को अच्छे से ग्लीन कीजिए और नाकुन को कभी भी बढ़ने मत दीजिए ये आपका है यूनित फॉस्ट चैप्टर जो यही खतम होता है इसके आपका वीडियो नहीं से अप्लॉट कारेंगें